हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं अब नबील है। आज जो स्मार्ट वॉच हम रिव्यू करने वाले हैं वो कोई रेगुलर स्मार्ट वॉच नहीं है, प्रॉपर एंड्रॉइड OS पे चलने वाली स्मार्ट वॉच है। ये है Fire-Boltt की ड्रीम और ये कोई ब्लूटूथ Calling वाली स्मार्ट वॉच नहीं है। इसमें प्रॉपर सिम कार्ड लग जाता है, आप कहीं भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, गूगल मैप चला सकते हैं, इसके ऊपर Instagram चला सकते हैं, यूट्यूब चला सकते हैं। एंड्रॉइड के अंदर आने वाले प्ले स्टोर पर जितने एप्लीकेशन है पूरे ये वॉच पे जो है आपके चल जाएंगे। तो ये कुछ अलग स्मार्ट वॉच है, इसका रिव्यू करके देखेंगे कैसी है स्मार्ट वॉच। चलिए सबसे पहले इसको करते हैं अनबॉक्स। ये गाइस Fire-Boltt की Dream Smartwatch के बॉक्सेस, चार स्ट्रैप वेरिएंट्स में ये वॉच मेरे पास है, ताकि आपको भी आसानी हो जाए डिसाइड करने में कि कौन सा आपको वॉच लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वॉच का बॉक्स मैं आपको दिखाता हूँ, बाकी सब फीचर्स वगैरह सेम है सब में। तो ड्रीम इसका नाम है, एंड्रॉइड OS पे ये चलती है। इसके अंदर 4G और वाईफाई भी इन्होंने दिया हुआ है। इस साइड पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे इसके Display के बारे में बताया गया है कि हाई रेजोल्यूशन का बड़ा Display है, वो आगे हम चेकआउट करेंगे। नैनो सिम इसमें लग जाता है डायरेक्टली। दो जीबी का रैम है, सोलह जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, बिल्ट इन जीपीएस भी इन्होंने इसमें दिया है। और इस साइड पे और कुछ फीचर्स दिए हुए, जैसे आप प्ले स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। इसमें आठ सौ एम एच की Battery है, क्वाड कोर प्रोसेसर है और टीडब्ल्यूएस भी डायरेक्टली इससे कनेक्ट हो जाता है। बॉक्स के अंदर आपको Fire-Boltt Dream Smartwatch देखने मिलेगी, जो भी वेरिएंट आपने चूज किया है उस स्ट्रैप के साथ। इसके साथ मिलते हैं इसकी यूजर मैनुअल और कुछ फ्री बीस, और मिलता है वॉच को चार्ज करने के लिए मैग्नेटिक चार्जिंग केबल। इस वॉच के साथ आने वाले स्ट्रैप्स की बात सबसे पहले मैं कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये लेदर फिनिश जैसा स्ट्रैप है, लेदर है नहीं हालांकि, और ये आप पानी वानी में भी लेके जा सकते हो, कोई इशू नहीं है। इसका लुक काफी अच्छा है, ये ब्लू कलर में है और सेम स्ट्रैप जो है मेरे पास यहाँ पे ब्राउन कलर में भी है। तो दोनों ही स्ट्रैप के जो कलर्स है काफी अच्छे लग रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे ये सिलिकॉन स्ट्रैप वाला वेरिएंट है जो कि रेगुलर स्ट्रैप आप बोल सकते हो, ये भी काफी कंफर्टेबल रहता है टू वेयर। और आपको यहाँ पे ये मेटल स्ट्रैप भी देखने मिल जाता है जो कि अगेन काफी एक प्रीमियम लुक देता है। और मेटल स्ट्रैप वाली जो वॉच है इसके बॉक्स में मुझे एक सिलिकॉन स्ट्रैप भी साथ में मिला है, तो ये भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इसके साथ। वॉच की Design, Build क्वालिटी और looks की अगर हम बात करें तो लुक जो है काफी इसका प्रीमियम है। फुल मेटल कंस्ट्रक्शन आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। Display के जो एजेस है वो भी कर्व्ड है, जिससे एक काफी प्रीमियम लुक आता है। बॉटम से भी वॉच को देखेंगे तो it is well built और यहाँ पे आपको इसके सारे सेंसर्स देखने मिल जाते हैं और साथ ही यहाँ पे इसके चार्जिंग कनेक्टर पिन्स। वॉच के ऊपर आपको कुछ बटन्स देखने मिलते हैं, जैसे यहाँ पे ये एक बटन है जिसको आप प्रेस करके मेन्यू में जा सकते हो और ये एक फंक्शनल डिजिटल क्राउन भी है, तो यहाँ से आप वॉच फेसेस वगैरह चेंज कर सकते हैं, मेन्यू में स्क्रॉल कर सकते हो। दूसरा बटन यहाँ पे दिया हुआ है जिसको प्रेस करके आप Display को ऑन ऑफ कर सकते हैं। इन दोनों बटन के बीच में आपको स्पीकर ग्रिल मिलता है, क्योंकि ये वॉच जो है ये Calling को भी सपोर्ट करती है। और ऑपोजिट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे माइक्रोफोन का होल है और साथ ही मिलता है आपको यहाँ पे सिम ट्रे, जो इस तरीके से आप पुल आउट कर सकते हैं और इसमें एक नैनो सिम आप लगा सकते हो। ये watch I P sixty seven dust and water resistant भी है, तो आप इसको बिंदास पानी में लेके जा सकते हैं। इस वॉच में आपको काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर एक क्वाड कोर सीपीयू इन्होंने दिया है, दो जीबी का रैम है और सोलह जीबी की इंटरनल स्टोरेज भी इसमें मिलती है। और ये एंड्रॉइड OS पे चल रही है स्मार्ट वॉच, तो यहाँ पे आप अच्छा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो इससे। इस वॉच को आपके फोन से पेयर करने की कोई भी जरूरत नहीं है, इसमें जो सिम कार्ड लगता है उससे ही सारा काम आपका हो जाएगा। तो सिम कार्ड को मैंने इस ट्रे में डाल दिया है और वॉच में मुझे बस इसको इंसर्ट कर देना है। उसके बाद मुझे अपने वॉच की सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे अपनी गूगल आईडी जो है उससे साइन इन कर लेना है। तो यहाँ पे गूगल वाला पेज ओपन हो गया। अब बस मुझे यहाँ पे साइन इन करना है और उसके बाद प्रॉपर एक एंड्रॉइड फोन की तरह मैं इसको यूज कर सकता हूँ। और एक बार आपने अपने गूगल अकाउंट से साइन इन कर दिया तो यहाँ पे आपको जो प्ले स्टोर मिलता है उसमें आप ऑटोमेटिकली साइन इन हो जाते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपके फोन का प्ले स्टोर है वैसे ही आपको एग्जैक्टली यहाँ पे भी देखने मिलेगा। और जो भी एप्लीकेशन या गेम्स या जो कुछ आप डाउनलोड करना चाहते हो, सोशल मीडिया के ऐप्स है, सब कुछ आप अपने इस वॉच के ऊपर डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे Instagram है, आपको इंस्टॉल करना है, Instagram भी इंस्टॉल हो जाएगा, Facebook इंस्टॉल हो जाएगा, यूट्यूब इंस्टॉल हो जाएगा, गूगल मैप्स हो जाएंगे। पूरा इकोसिस्टम एंड्रॉइड का ऐप्स का जो है आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। गूगल पे वगैरह भी आप जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। Display भी यहाँ पे काफी अच्छा इन्होंने इस वॉच के अंदर दिया हुआ है। 2.02 इंचेस का Display है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। Display के व्यूइंग एंगल्स अच्छे हैं, आउटडोर ब्राइटनेस अच्छी है क्योंकि 600 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। और यहाँ पे ओवरऑल Display का जो यूजेज है वो काफी आपको स्मूथ देखने मिलेगा इस वॉच के अंदर, एकदम लैग फ्री देखने मिलेगा क्योंकि ये वॉच का जो स्पेसिफिकेशन है वो भी अच्छे है और Display भी 60 हर्ट्ज का होने की वजह से यहाँ पे आपको सब कुछ प्रॉपर चलता हुआ नजर आएगा। अब User Interface इस वॉच का जो रेगुलर स्मार्ट वॉचेस हम रिव्यू करते हैं उससे काफी अलग है। अब यहाँ से अगर हम स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको प्रॉपर कंट्रोल सेंटर देखने मिलता है जो एंड्रॉइड फोन्स में आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे वाईफाई है, आपका मोबाइल डेटा है, ब्लूटूथ वगैरह है, सारी चीजें यहाँ पे देखने मिलेगी। एयरप्लेन मोड भी है, यहाँ पे आप लोकेशन को ऑन ऑफ कर सकते हो। और यहाँ पे देख सकते हैं एक बार अगर आप पुल करेंगे तो आपके जो नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पे देखने मिलेगी। जनरली जो स्मार्ट वॉचेस है उसमें बॉटम से ऊपर स्वाइप करने पे मिलते हैं, यहाँ पे वैसा नहीं, आपको बिल्कुल एंड्रॉइड फोन जैसा देखने मिलेगा। और मेन्यू में जाने के लिए जैसे मैंने आपको बताया था ये बटन प्रेस करेंगे डिजिटल क्राउन वाला तो इसमें आ सकते हैं। इसमें आप मेन्यू के स्टाइल को चेंज भी कर सकते हैं, इसको डबल प्रेस करना है आपको और मेन्यू का स्टाइल चेंज हो जाएगा आपका। देखिए इस टाइप का भी रख सकते हैं और वैसा भी। इस वॉच के Health features की बात करें तो यहाँ पे आपको एक हार्ट रेट स्कैनर मिलता है जो आपकी हार्ट बीट वगैरह जो है वो प्रॉपरली मेजर करके आपको बता देगा। साथ ही आपको Sports Mode के अंदर यहाँ पे काफी सारे Sports Mode देखने मिल जाते हैं। आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे एंटर करनी है और उसके बाद देख सकते हैं आप रन, वॉक, ऑन फुट, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है। इसी के साथ इनका खुद का भी एक ऐप मार्केट आपको देखने मिलता है जिसके अंदर और भी हेल्थ रिलेटेड एप्लीकेशन वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे एंड्रॉइड वॉच है तो एंड्रॉइड के जो सारे फीचर्स है वो तो आप एंजॉय कर ही सकते हैं। जो मैंने एप्लीकेशन रखे थे डाउनलोड होने के लिए वो हो चुके हैं। तो यहाँ पे यूट्यूब है, यूट्यूब को पहले चला के देखेंगे हम। तो यूट्यूब आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉपर आपको शॉर्ट्स का टैब मिल जाता है, आपके सब्सक्रिप्शन मिल जाते हैं, आपको कोई वीडियो प्ले करना है प्रॉपर लॉन्ग वाला तो वो भी प्ले कर सकते हो। जैसे मैंने अपना यहाँ पे वीडियो प्ले कर दिया और यहाँ पे जो है आप ये वीडियो को इस तरीके से भी देख सकते हैं, हॉरिजॉन्टल करके भी वीडियो को इसमें देख सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको इसके स्पीकर पे ही ये वीडियो को देखना पड़ेगा या सुनना पड़ेगा, आप इसमें टी डब्ल्यू एस भी डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। गूगल मैप्स भी इसके अंदर आप जो है डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हो। गूगल मैप से आप नेविगेशन आपकी वॉच पे, आपके रिस्ट पे ही कर सकते हैं। आप कहीं बाहर जाते हो, घूमने जाते हो तो फोन पे नेविगेशन लगाने की जगह आप रिस्ट पे भी लगा सकते हो अपने। और इस वॉच के अंदर आपको काफी सारे यूजफुल फीचर्स बिल्ट इन आते हैं, जैसे कैलकुलेटर है, कैलेंडर है, आप कॉन्टैक्ट स्टोर करके रख सकते हो, फोटो एल्बम आपकी यहाँ पे आपको मिल जाती है, आपके मैसेजेस है क्योंकि इसमें सिम कार्ड डायरेक्टली तो मैसेज इस पे भी आ जाएंगे आपके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। म्यूजिक आप स्टोर कर सकते हो इसके अंदर। और यहाँ पे आपको स्टॉप वॉच मिल जाती है, पावर सेविंग मोड मिल जाता है, क्लॉक है, वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है जिससे आप जो है कोई भी कमांड दे सकते हो। और यहाँ पे आपको एक फाइल मैनेजर भी मिल जाता है, जो भी स्टोर्ड होंगे फाइल्स आपके वॉच पे वो आप यहीं से एक्सेस कर सकते हैं। इस वॉच में आपको Calling फंक्शनैलिटी मिलती है। अब यहाँ पे मैं ब्लूटूथ Calling नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें इन Build Calling आती है। आपके रिसेंट कॉल्स यहाँ पे आपको देखने मिल जाएंगे और यहाँ पे आपके कॉन्टैक्ट्स आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगे। यहीं से आप कॉन्टैक्ट्स को ऐड भी कर सकते हैं। कॉल करके यहाँ पे लाउडनेस भी चेक कर लेते हैं।
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें।
तो है ना दोस्तों, काफी सारे फीचर्स इस अमेजिंग स्मार्ट वॉच में। प्रॉपर स्टैंड अलोन डिवाइस है, आपको फोन से पेयर करने की इसको कोई जरूरत नहीं, अपने आप ही जो है ये चल जाएगी। और इसकी Battery की अगर हम बात करें तो इसमें एक मैसिव Battery इन्होंने देके रखी है 800 हंड्रेड एम एच कैपेसिटी की। लेकिन क्योंकि ये एक प्रॉपर स्मार्ट वॉच है जिसके अंदर एंड्रॉइड OS चलता है, इसके अंदर आप सिम कार्ड भी इस्तेमाल करेंगे तो मैक्सिमम जो Battery लाइफ आपको ये निकाल के देगी वो है 36 आवर्स की। और जितने ज्यादा हैवी यूज आप करेंगे उतनी कम, लेकिन मैक्सिमम 36 आवर्स की आपको Battery लाइफ मिलेगी इसमें। और रही बात दोस्तों इसकी Pricing की, तो इसका प्राइस है फाइव ट्रिपल नाइन और आपको इसका लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप इसको परचेस कर सकते हैं। काफी अलग, काफी यूनिक स्मार्ट वॉच मुझे लगी। आपको कैसी लगी Fire-Boltt Dream, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो मैं कहता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो का शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.